दोस्तों आज मैं अपने सेटप पर नहीं हूँ, आज मैं आ रहा हूँ जैपूर के अंदर दोस्तों अगर आप Poco X2 लेने की सोच रहे हूँ ना तो एक बार के लिए रुक जाओ क्योंकि यहाँ वर आपको डिस्प्ले और चार्जिंग बहुत ही कम देखने को मिल रही है हेलो दोस्तों मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है अंड्रोइड गुरुजी में दोस्तों एक बात क्लियर कर दूँ कि मैं मार्केट में जाकर सभी फोन की टेस्टिंग करता हूँ उसके बाद में आकर आपको यहाँ पर बताता हूँ तो जो रियल्मी 7 प्रू है वहाँ आपको मिलती है 6.4 इंचिज की सुपर अमोलेट फुल एच्डी प्लस की डिस्प्लेए 60 हर्च की रिफ्रेश रेट गोरिला गलास 3 की प्रोटेक्शन लेकिन अगर हम बात करें ना Poco X2 की वहाँ पर आपको बड़ी डिस्प्लेए मिल रही है 6.67 इंचिज की लेकिन फुल एच्डी प्लस है यहाँ पर आपको सुपर अमोलेट नहीं मिलेगी और यहाँ पर आपको रिफ्रेश रेट भी ज़्यादा मिल रही है 120 हर्च की अब ऐसे देखा जाए ना तो डिफ्रेश रेट ज़्यादा है लेकिन सुपर अमोलेट नहीं है तो मेरा यह मानना है कि सुपर अमोलेट आपको एक बेटर क्वालिटी दे पाएगा तो मेरे हिसाब से रियल्मी 7 प्रो यहाँ पर डिस्प्ले के मामले में बेटर आप्शन दे पाएगा रैम और रोम दोनों ही फोन के अंदर वैरी कर रही है वो आपर टीपेंड करता है कि आपको कौन सा यहाँ पर रैम रोम का वैरियंट लेना है सबसे में हालाइट प्रोसेसर हाला कि प्रोसेसर अलग अलग है लेकिन मैं रिकमेंट नहीं करूँगा दोनों कोई क्यूंकि दोनों ही अपनी जगाए पर सेम है रियल्मी 7 प्रो मापको मिल रहा है स्नैप ड्रैगन 720Z 720G और वहीं पर पोको X2 मापको मिल रहा है 730G तो वैसे तो कोई खास फरक नहीं पड़ेगा comparatively हाँ Poco X2 का बहुती slightly better है अगर इसको 98 मार्क्स मिल रहा है तो इसे 99 मिल जाएंगे इसे जादा फरक नहीं पड़ेगा फरक का पड़ेगा कैमरा के अंदर हाँ कैमरा में फरक पड़ेगा लेकिन वो भी selfie कैमरा में rear के अंदर इतना जादा नहीं पड़ेगा दोनी फोन के अंदर quad कैमरा है realme 7 Pro है वहाँ को मिलता है 64MP का sony imx682 plus 8 plus 2 और plus 2 के बाकी sensors यहाँ पर मिल जाएंगे पोको x2 के अंदर बात करें रियर कैमरा की तो वहाँ वहाँ भी quad camera setup है पहला कैमरा आता है 16MP का sony imx686 के साथ में plus 8 plus 2 और plus 2 अब sony imx682 और 686 के अंदर बहुती slightly फरक है अगर आप फोटो को compare भी करते हो ना तो आपको इतना जादा पता नहीं चलेगा लेकिन front camera में बहुती major difference है क्यों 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 Realme 7 Pro में आपको मिल रहा है 32MP का front camera लेकिन Poco X2 में आपको मिल रहा है 20 plus 2 का और 2 है यहाँ यहाँ पर depth के लिए तो वैसे अगर competitively देखा जाए कि चलो ठीक है भाई Poco के अंदर आपको dual मिल रहा है लेकिन 32MP की जो quality है आपको Realme 7 Pro वाली battery मिलेगी battery की बात करूँ सबसे बड़ा difference यहाँ पर battery का और charging का ही है क्यों है क्योंकि Realme 7 Pro में आपको मिलती है 4500MH की battery 55W का dart charge और company का यह कहना है कि 34 minute में battery 100% पूरी charge हो जाएगी लेकिन इसका बिलकुल उल्टा है यहाँ पर Poco X2 के अंदर क्यों यहाँ पर आपको battery मिलती है 4500MH की same लेकिन 27W की charging आती है और company यह कहती है कि लगबग लगबग आदे गंटे में 50% battery ही आपकी charge हो पाएगी तो कहां 34 minute के अंदर 100% और कहां 34 यह आदे गंटे के अंदर 50% तो यह यहाँ पर एक major difference price range की बात करें तो realme 7 pro है तो 20,000 रुपेज शुरू हो जाएगा अब आगे देखते हैं कि यह कहां तक और जा पाएगा और वहीं अगर आप Poco X2 की बात करें तो 16,000 से स्टार्टिंग है इसके offline market के अंदर online के अंदर और लगबग 20,000 रुपे तक इसका higher variant जाता है हाँ price range के इसाब से अगर मैं यहाँ पर बताओं मेरे personal opinions तो मैं यह कहूँगा कि अगर आपको budget allow कर रहा है ना 1000-2000 रुपे एक्स्ट्रा लगाने का तो अब Realme 7 Pro की तरफ जाएगे Poco X2 डिजाइन वाइज में मुझे पसंद नहीं है पिछे गोल-गोल सा कैमरा दिखता ना अजीव लगता है हाँ Realme 7 Pro की डिजाइन काफी अच्छी है ठीक है वैसे तो अब मतब देखा जाना है कि build quality दोनों के अंदर कोई खास नहीं है budget phone है ठीक है लेकिन Realme 7 Pro आपको यहाँ पर better quality दे रहा है display की भी और charging की भी बाकि दोस्तों आपके क्या रहा है दोनी phone के बारे बते मुझे comment box में और हाँ दोस्तों सारे comparison चाहिब हो Oppo F17 Pro का Realme 7, Realme 7 Pro सभी comparison आपको latest इनी दिनों में मेरे चैनल पर मिल जाएंगे description के नरा आपको दे रहा है उनलेक वहाँ जाके आप देख सकते हैं फिला दोस्तों में इतना ही keep watching, keep sharing